दोस्तो भाला फेंक में नोधीप का रजट सोने में बदला और भारत की जोली में हो गया साथवान स्वंड पदक आखिर क्यों ही रानी अथलीट को अयोगी घोसित किया गया दोस्तो आईए आपको बताते हैं क्या है पुरा मामला तो हुआ कुछ ऐसा की पेरिस पैरा ओलंपिक 2024 के अंदर नाटकी घटना करम की बाद भारती भाला फेंक एथलीट नोधीप को स्वंड पदक देने का फैसला लिया गया है दोस्तो इससे पहले इन्हें रजक पतक बिजेता घोसित किया गया था लेकिन नोधीप ने अपने तीसरे प्रियास में 47.32 मीटर का थो किया जो उनका सर्वसरिस्ट थो रहा लेकिन इसके बाद में इरान के बेच सहाय सादेग को बार बार आपती जनक इंडा दिखाने के कारण अयोग गोसित कर दिया गया सयाह ने अंती प्रियास में 47.64 मीटर भाला फेंक कर नया पैरा उलमपिक रिकॉर्ड कायम किया लेकिन अपनी आपती जनक हरकतों के कारण उन्हें पदक गवाना बहेंगा पड़ गया दोस्तों आपको बताते चलें कि अंतराज़वी पैरा उलमपिक समिती के नेमों के अनुजार एथलिट अस परदा में किसी तरह के राजनीती की सारे नहीं कर सकते हैं दोस्तों सयाह ने खेल के प्रती अनुजित बिवहार के करण अयोग के करार दिये गया और यही कारण था कि नोदीप का रज़त पदक स्वन्ड पदक के रूप में बदल गया आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना है मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में थेंक्यू सो मच फॉर वाचिंग